साथियों, भारत दुनिया में मदर ऑफ डेमोक्रेसी का गर्व अनुभव करता है। डेमोक्रेसी हमारी सभ्यता, हमारे तौर तरीकों का, एक प्रकार से हमारी जीवन पद्धति का एक महज हिस्सा रहा है। आजादी के बाद का भारत अपनी उसी लोकतांत्रिक विरासत को मजबूत करके आगे बढ़े। Baba Saheb ने इसका एक मजबूत आधार देश को दिया। Baba Saheb को अब हम पढ़ते हैं, समझते हैं, तो हमें एहसास होता है कि वो एक universal vision के व्यक्ति थे। श्री Kishor Makwana जी की किताब में Baba Saheb के इस विजन के स्पष्ट दर्शन होते हैं। उनकी एक पुस्तक Baba Saheb के जीवन दर्शन से परिचित कराती है, दूसरी किताब उनके व्यक्ति दर्शन पर केंद्रित है। इसी तरह तीसरी किताब में Baba Saheb का राष्ट्र दर्शन हमारे सामने आता है और चौथी किताब में उनके आयाम दर्शन को देशवासियों तक ले जाएगी। ये चारों दर्शन अपने आप में किसी आधुनिक शास्त्र से कम नहीं है। मैं चाहूंगा कि देश के विश्वविद्यालयों में, कॉलेजों में हमारी नई पीढ़ी ज्यादा से ज्यादा इन पुस्तकों को और ऐसे कई पुस्तकों को भी पढ़े। समृद्ध समाज की बात हो, दलित वंचित समाज के अधिकारों की चिंता हो, महिलाओं के उत्थान और योगदान का प्रश्न हो, शिक्षा और विशेषकर उच्च शिक्षा पर Baba Saheb का विजन हो, इन सभी आयामों से देश के युवाओं को Baba Saheb को जानने समझने का अवसर मिलेगा।